गौट पावर देखने वाले साथक गन और साधिकाओं को मेरा प्रणाम दोस्तों सबसे बड़ा पर्व छट पूरे देश में बहत धूमधाम के साथ मनाया जाता है कार्तिक मास के सुकल पक्ष के चतूर्थी से सप्तमी तीथी तक चलने वाला चार दिन का यह पर्व रवी बार से नहाय खाय के साथ सुरू हो गया है सुर्देब की बहन छटी में की पूजा में अगर कुछ चुक हो जाती है तो यह आपको बहुत ही महेंगा पर सकता है आज इसी भी से पर मैं एक वीडियो देने जा रहा हूँ जिसे आप लोग पूरे ध्यान पूरवक देखें सुनें और लोगों को बताएं पूजा के दोरान अगर आपसे यह गलतियां हो जाती है तो छटी में आपसे नराज हो जाएगी आपको पूजा का पूरा फल नहीं मिल पाएगा छटी में का परसाद बनाते समय पूरी पवित्रता का ध्यान रखें बरत के दोरान घर से मानसाहारी खाना बिलकुल भी नहीं रखना चाहिए बरत के दोरान घर में धुम्रपान भी नहीं करना चाहिए सुरे को अर्थ देने से पहले जल्या भोजन गरन नहीं करना चाहिए घर में प्याज और लासुन बिलकुल न रखें सुरिक को आर्ग देने वाले पात्र का बिसेस ध्यान रखना चाहिए कभी भी चांदी, स्टील, सीसा और प्लास्टिक से बने बरतनों से आर्ग नहीं देना चाहिए अगर आपने छटी मया की मनोती मानी है तो उसे जरूर पूरा कर लेना चाहिए नहीं तो छटी मया नराज हो जाएगी परसाद बनाने की जगा पर भोजन नहीं करना चाहिए छट का ब्रत करने वाले को वानी पर भी सयम रखना चाहिए किसी को अब सब्द कहने से पूजा का फल नहीं मिलेगा स्वक्षता का बिसेस ध्यान रखें पूजा के दोरान गंदे कपरे ना पहने नहाय खाय से छट समाप्त होने तक ब्रती महिला और पुरुस को बिस्तर पर नहीं सोना चाहिए परसाद बनाते वक्त कुछ खाना नहीं चाहिए नमक या इससे बनी चीजों को नहीं चुना चाहिए पूजा की किसी भी बस्तु को जूठे या गंदे हाथों से ना चुए इन सब छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए छट पर्व को सुधुता के साथ मनाए आपको छटी मेया जरूर ही अच्छे फल परदान करेगी धन्यवाद दोस्तों